हेलो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, तो भाई साहब बहुत सारी कंपनियां अपनी नई नई कार्स को रिवील करने वाली इंडियन बाज़ार में। सबसे पहले नंबर पर आती है हमारी टाटा पंच। टाटा पंच जो है हमारे पिछले काफ़ी महीनों से टेस्टिंग पे टेस्टिंग चल रही है और इसका इलेक्ट्रिक वर्जन उतारा जाएगा। तो ये टाटा ने काफ़ी ज़्यादा रिपोर्टों में ये वाली बात बताई है। इलेक्ट्रिक वर्जन का वेट कर इस कार के अंदर आपको वही वाला इलेक्ट्रिक वर्जन मिलने वाला है जो टाटा टियागो के अंदर मिलता है आपको। वैसे टाटा के पोर्टफोलियो में आपको बहुत अच्छी खासी इलेक्ट्रिक कार्स देखने के लिए मिल जाएंगी, डीजल कार्स भी मिल जाएंगी देखने के लिए, और टाटा के पोर्टफोलियो में आपको अच्छे से अच्छी बहुत सारी पेट्रोल कार्स भी देखने को मिल जाएंगी। तो बहुत जल्द आपको टाटा पंच ईवी देखने के लिए मिल जाएगी। टाटा पंच ईवी की अगर बात करें तो इसमें 200 किलोमीटर से ऊपर का पंच देखने के लिए आपको मैनेज मिल जाएगा। और डिपेंड ये करता है कि टाटा इसमें कौन से बैकअप्स यूज़ ईवी के करने वाली है, टियागो वाले या कौन से। टियागो ईवी वाली अगर इसमें बैटरी बैकअप यूज़ किया गया तो इसमें आपको 230 किलोमीटर की रेंज आपको देखने के लिए मिल जाएगी। मतलब एक सिंगल चार्ज में ईवी के वेरिएंट में ये 230 किलोमीटर तक चलेगी। हालांकि अगर बड़ी बैटरी होती तो इसके प्राइसिंग में भी इंक्रीजमेंट हो जाता। भाई साहब दूसरी कार आती है हमारी एमजी की तरफ से, एमजी की 3। तो ये वाली जो कार है एमजी इसको ग्लोबल मार्केट में पहले ही बेचता हुआ आया है, मगर इस बार ये इंडियन कार बाज़ार में उतार दी जा सकती है। तो इस कार में आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिल जाएगा, बहुत पावरफुल, तगड़ी पावर के साथ इस कार में आपको तगड़े लुक्स भी मिल जाते हैं। अगर मैं फ्रंट से कार की बात करूं तो ये आपको बहुत ही ज़्यादा फ्रंट और साइड से इम्प्रेसिव सी देखने के लिए मिल जाती है। एमजी का लोगो बड़ा बढ़िया से मिल जाता है और अंदर इसके फीचर्स भी बहुत ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं। हो सकता है एमजी अपने इस कार की प्राइसिंग भी बहुत जल्दी ही रिव्यू जी अगर इस कार को अपना स्विफ्ट और टियागो के सेगमेंट में उतारती है तो छः से साढ़े छः लाख रुपए के अंदर इसकी आपको कीमत देखने के लिए मिल जाएगी। और अगर अपर के वेरिएंट्स में अगर इसको उतारती है एमजी तो इसमें थोड़ी सी कीमत आपको ज़्यादा देखने के लिए मिल सकती है। दूसरे नंबर की कार जो हमारी आती है टोयोटा की तरफ से फ्रोंक्स का रीबैक वर्जन होने वाला है। कई सालों से हम यही चीज़ देख रहे हैं, टोयोटा मारुति सुजुकी का लोगो लगा के अपनी कार्स मार्केट में बेच। ऐसे फ्रोंक्स जैसी गाड़ी को दिखने वाली जो ये आपको स्क्रीन पे दिख रही है, बहुत ही जल्द टोयोटा अपना इस पे लोगो लगा के इंडियन कार बाज़ार में बहुत जल्द उतारेगा और ये काम टोयोटा काफ़ी टाइम से कर रहा है। इस कार में एक्सटीरियर और इंटीरियर में आपको डिफरेंस देखने के लिए ज़रूर मिल सकता है टोयोटा में जब ये चली जाएगी, और बट जो इसका इंजन होगा, इंजन की स्पेसिफिकेशन जो कि वो सेम ही रहने वाली है। अब टोयोटा के इस कार की कीमत आपको फ्रॉन्क्स के अकॉर्डिंग, अगर हम फ्रॉन्क्स से कंपेयर करेंगे तो टोयोटा की इस कार की कीमत आपको थोड़ी सी ज़्यादा ही देखने को मिलेगी। तो भाई साहब डिपेंड करता है कि इस कार में कुछ फीचर्स भी ऐड किए जाएंगे टोयोटा में। अगर फीचर ऐड किए जाते हैं तो डेफिनेटली इस कार की कीमत में तार आपको देखने के लिए मिल जाएगी। फोर्थ नंबर फोर्थ नंबर पर जो हमारी कार आती है वो रेनॉल्ट की तरफ से आती है। तो रेनॉल्ट की इस कार को पिछले डेढ़ से दो सालों से टेस्टिंग चल रही है। हो सकता है ये कुछ महीनों के अंदर ही इंडियन कार बाजार वाली कार जो है टाटा के कर्व के सेगमेंट में उतारी जा सकती है। और मैं आपको बता दूं कि टाटा एक अपनी कार लॉन्च करने वाली है कर्व नाम की, और कुप स्टाइल एसयूवी की ज़्यादा बढ़ रही है। टाटा की आने वाली नई कर्व का जो है सामना भाई साहब इस रेनॉल्ट के अर्कीना के सामने होने वाला है। वैसे मैं इस कार की बात करूँ तो फ्रंट से आपको बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव से लुक्स इसमें देखने के लिए मिल जाते हैं, और खासकर जो ये इसकी एलईडी डीआरएल दी गई है तो ये तो बहुत बढ़िया। साइड से आपको डायमंड कट अलॉय इसमें आपको देखने के लिए मिल जाती है, और भाई साहब पीछे से भी आपको जो इसकी रूफ है वो भी बड़ा जानदार एकदम बढ़िया इंप्रेसिव लगती है। और रियर की तरफ से देख के भाई साहब आपको ये वाली कार डेफिनेटली पसंद आने वाली है। अगर मैं इंटीरियर की बात करूँ तो इसमें लेदर टच के साथ बहुत सारे अच्छे फीचर्स दिए गए हैं और इसमें बहुत सा बहुत बड़ा सा टच स्क्रीन देखने के लिए मिल जाता है। इसमें सनरूफ का भी ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा और भी बहुत सारे प्रीमियम फीचर इस कार के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, बहुत ही बढ़िया वाले। अगर कंपनी इसमें वही फीचर देती है जो ग्लोबल मार्केट में दिए गए हैं तो इस कार की कीमत फिर मेरे अकॉर्डिंग तो आपको 9 से 10 लाख रुपए के बीच में मिल जाएगी। वैसे तो आपको ये गाड़ी कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताना। फर्स्ट नंबर की कार हमारी होंडा की तरफ से होने वाली है डब्ल्यू आर वी, अपनी कॉम्पैक्ट एसयूवी। वैसे तो पिछले लास्ट ईयर ही इसको उतारा गया था मार्केट में, बट अब डिसकंटिन्यू। डब्ल्यू आर बी का ये नया जनरेशन लॉन्च किया जाने वाला है, जो कि पहले जो डब्ल्यू आर बी आती थी वो तो डिसकंटिन्यू कर दी थी कंपनी ने। भाई साहब होंडा कंपनी इस कार को रिवील कर सकती है या फिर डायरेक्टली लॉन्च भी कर सकती है। ये कार कंप्लीट करने वाली है टाटा नेक्सॉन के साथ, ब्रेजा के साथ और हमारा सोनेट के साथ। वैसे इस सेगमेंट में आपको बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन देखने के लिए मिल जाएगा। पहले के मुकाबले इस कार में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किए गए हैं, इसकी डायमेंशन चेंज कर दी गई हैं, फ्रंट का प्रोफाइल चेंज कर दिया गया है। मुझे तो पर्सनली फ्रंट का और साइड का प्रोफाइल बड़ा अच्छा लगा। आप भी मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको कैसा लगा। पहले वाली डब्ल्यू आर वी के मुकाबले नई जनरेशन की जो डब्ल्यू आर वी आने वाली है, इसमें आपको स्पेस के मामले में भी, अंदर इंटीरियर के मामले में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किए गए हैं। और अगर मैं इसकी कीमत की बात करूँ तो इसमें भी कीमत में आपको बहुत ज़्यादा एक डिफरेंस देखने के लिए मिल सकता है। इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा फीचर्स कंपनी ऑफर करती है और इंडियन वेरिएंट के अकॉर्डिंग तो इसमें आपको डायमेंशंस भी चेंज करके दी जा सकती हैं। तो इसीलिए और इसमें कुछ आपको फीचर्स के मामले में बात करूँ, काफ़ी प्रीमियम लेवल के फीचर्स भी देखने के लिए मिल सकते हैं। तो इनके अकॉर्डिंग कीमत में आपको थोड़ा सा इसमें आपको बढ़ोतरी मिल सकती है। तो ये कुछ पांच कार्स थी जिनके बारे में मैंने आपको बताया। अगर आपको भाई साहब मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना मेरे चैनल को, नहीं हो तो बिल्कुल।